सिधार शुकला के जाने के बाद शेहनास का बड़ा फैसला सब कुछ छोड़ा सिधार शुकला के जाने के बाद अब तक उन्हें कोई भी भुला नहीं पा रहा आपको बता दे तो 2 सितंबर को सिधार शुकला ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था उनके जाते ही उनका परिवार और उनकी खास और सबसे अच्छी दोस्त शेहनास गिल पूरी तरीके से तूट चुकी है एक तरफ उनका परिवार इस दुख से बाहर आने की कोशिश कर रहा है वहीं दूसरी और शेहनास गिल अभी सिधार्थ की यादों में डूबी हुई है वो अपने पिशले दिनों सिधार्थ के साथ बताए खुबसूरत पल को याद कर सिधार्थ को खूब याद कर रही है खबरों में ऐसा भी जानने को मिला है कि सिधार्थ के जानने के बाद शेहनास अपने होशो आवाज खो बैठी है ना वो ठीक से खापी रही है ना ठीक से सोपा रही है मानो कि उनका भविश्य ही खत्म हो गया हो शहनास का ये हाल उनके फैंस से देखा नहीं जा रहा और वो शहनास को होसला देने की पूरी कोशिश कर रही है लेकिन हाल ही में शेहनास को लेकर एक बड़ी खबर जानने को मिली है इंटरनेट पर दिये sources के मताबिक यह बताचा रहा है कि शेहनास अक्टूबर महीने में ना ही कोई event ना ही कोई promotion ना ही कोई public appearance में देखने को मिलने वाली है जब से सिधार्त ने इस दुनिया को अलवदा कहा है तब से शेहनास ने भी सोशल मीडिया से दूरी बना ली है सोर्सेस की वाने तो शेहनास ने ये भी डेसिजिन लिया है कि शेहनास अक्टूबर महीने तक कोई भी काम नहीं करेंगी आपको बता दे तो आने वाले दुनों में शेहनास की एक फिल्म भी रिलीस होने जा रही थी जिसका नाम है होसला रख लेकिन अब इस फिल्म को लेकर भी कोई क्लियर खबर सामने नहीं मिली है सभी लोग शेहनास के लिए दुआ कर रहे हैं कि वो जल्द से डल्द ठीक हो जाएं और सिधार्थ के इस दुख से वो खुद को जल्द से जल्द बाहर निकाल दे तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस खबर पर वो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर जरूर बताएं